पेटी में वे दोनों बेहोश हो गए थे। कुछ समय बाद फिलिप ने कैसे होश आने पर सोचा कि मैं समुद्र के पास आ गया हूँ, यदि ऐसा हुआ तो महल बन गया। उसी समय कोई सुंदर महल बनकर खंगा हो गया। सभी धीवर आश्चर्यचकित रह गए। सभी धीवरों ने फिलिप को कंधे पर बिठाकर समुद्र का राजा स्वीकार कर लिया। एक दिन सामंत के बेटे ने फिलिप से कहा, अपने अनुमान को क्यों नहीं बदलते? फिलिप उसी तरह सुंदर राजपुत्र हो गया। अब वह पहले की तरह निर्बुद्धि भी नहीं रह गया था। फिलिप ने मन में विचार किया, सामंत ने हमारा जो अपमान किया उसे मैं सहनीय नहीं समझता। परंतु मछली के कथन के अनुसार अब पाँच वर्ष में थोड़ा सा समय बच गया है। एक दिन सामंत की पुत्री महल की छत पर बैठी थी। उसने देखा कि एक नाव समुद्र में डूब रही है। उनके इशारे से धीवर नाव को चलते हुए महल में ले आए। इस नाव में केवल तीन यात्री थे, वे भी सामंत के पुत्र के परिवार के ही थे। वे घूमने के लिए निकले थे। अंधी ने अपनी नाव को समुद्र में डूबा दिया। यह देखकर सामंत की लंकी बेहोश हो गई। जल आदि छिंकने पर जब उसे होश आया तब सामंत को अपने जामाता के व्यक्ति को देखकर आश्चर्य हुआ। कुछ समय बाद फिलिप भी वहां आ गया। सामंत ने कहा, आप जैसे जामाता को पाकर मैं कृतार्थ हूँ। आप मेरे लिए भी एक पैलेस समझौते पर बनवा दे ताकि मैं अपनी बेटी का विवाह आपके साथ कर दूं और आपका उत्तराधिकारी भी बना दूं। चढ़ गया। फिलिप ने मन में विचार किया और महल बनकर खंगा हो गया। सामंत ने फिलिप का उत्तराधिकारी बना दिया। निश्चित समय पर उनका विवाह हो गया। फिलिप सामंत को धन से सत्कार करने के लिए समुद्र के किनारे ले जाया गया। फिलिप ने जब मन में सोचा तब वहां रत्नों का ढेर लग गया। इससे सामंत प्रसन्न हो गए। फिलिप ने कहा, मैं तुम्हारा उत्तराधिकारी बनकर अपनी कर्तव्य का पालन करता हूँ। आप चक्र पर चकमा देते हैं ऐसा देश। फिलिप ने अपना कार्य आरंभ कर दिया। अब दूसरे दिन प्रातःकाल होते ही मछली के कथन के अनुसार पांचवें वर्ष पूरे होने वाले थे। समय पूरा होते ही मछली के वचन प्रभावहीन हो गए। पहले इसके सभी रत्न लुप्त हो गए हैं। यह देखकर सामंत पागल सा हो गया, लेकिन अब क्या कर सकता था। उनके उत्तराधिकारी फिलिप स्टेट के सुख का अनुभव कर रहे थे। विधि का विधान विचित्र होता है।